Welcome to our channel Gyani Baba 49 में आपका होस्ट एंड दोस्त संजय। दोस्तों लास्ट वीडियो में हमने how to win friends and influence people के कुछ ऐसे प्रिंसिपल के बारे में जाना, जिसे जानकर अपनी लाइफ में अपना कर हम कम्युनिकेशन स्किल में महारत हासिल कर सकते हैं और लोगों से डील कर सकते हैं। ये इस बुक का सेकंड पार्ट होने वाला है, जिसमें हम ये जानेंगे छः ऐसे तरीकों के बारे में जिसे लोग हमें पसंद करने लग जाए। आइए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रिंसिपल ये कहता है become genuinely interested in other person. मतलब जब भी आप किसी पर्सन से मिलते हो तो उसमें जेन्युइन इंटरेस्ट दिखाओ। ये नहीं कि आप उसकी बात सुन ही नहीं रहे, आप फ़ोन में लगे हो। हमेशा उसके में जेन्युइन इंटरेस्ट दिखाओ और जब भी वो कोई बात करे ना तो उसके इंटरेस्ट पे बात करना सीखो। मान लो आप अपने इंटरेस्ट के बारे में बात कर रहे हो, लेकिन सामने वाला किसी और इंटरेस्ट के बारे में बात कर रहा है, तो क्या आपको अच्छा लगेगा? नहीं ना। तो जब भी आप किसी पर्सन से मिलते हो तो उसके इंटरेस्ट के बारे में थोड़ा जाँच पड़ताल कर लो और ये जानो कि उस बंदे को इंटरेस्ट क्या है। मान लो सामने वाले को पॉलिटिक्स में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है, लेकिन आपको नहीं है, और आप जब मिलने जाते हो वो पॉलिटिक्स की बात करता है, लेकिन आप सुनते ही नहीं उसकी, अब किसी और चीज़ की बात करते हो, तो क्या वो आपका दोस्त बन पाएगा? क्या वो आपको पसंद करेगा? नहीं ना। लेकिन जब आप पॉलिटिक्स के बारे में कुछ जान कर जाओगे और उसके इंटरेस्ट पे बात करोगे, हाँ भाई ऐसा होता है पॉलिटिक्स में, ओहो हाँ ये पार्टी ऐसा कर रही है, ऐसा कर रही है, फिर वो पर्सन लेकर यार ये तो मेरी तरह है, फिर वो आपको पसंद करने लग जाता है। सो ये था पहला प्रिंसिपल। दूसरा प्रिंसिपल है स्माइल। स्माइल को एक मेडिसिन भी कहा जाता है। एक एग्जांपल के थ्रू समझते हैं। मान लो एक पार्टी में गए आप हैं और आप कोने में खड़े होकर उदास हो, और लोग आपको देखेंगे क्या? नहीं ना। लोग आपको पसंद करेंगे? नहीं करेंगे। लेकिन वहीं आप पार्टी में गए एकदम मुस्कुराते हुए, स्माइल लेते हुए, तो जो भी आपको देखेगा वो भी स्माइल करेगा, आपको लोग पसंद करेंगे। वो ये देखेंगे यार बंदा तो हंसमुख है, बहुत बड़ा मस्त रहता है। एक सिंपल और रियल स्माइल आपके पर्सनैलिटी को ग्रो करने में बहुत ज़्यादा मदद करती है। तो हमेशा हंसते रहे, मुस्कुराते रहे और स्माइल करते रहें, क्योंकि जब आप स्माइल करते हो तो सामने वाले के भी चेहरे पे स्माइल आ जाती है। एंड थर्ड प्रिंसिपल ये कहता है कि remember that a person names. आपको पता है कि दुनिया में लोगों को अपना नाम सुनना बहुत पसंद होता है, क्योंकि किसी भी भाषा में जो सबसे मीठा वर्ड होता है ना, सबसे अच्छा वर्ड होता है ना, वो उनका नाम ही होता है। भले वो कहते हो मेरा नाम बेकार है बेकार है, नहीं, जब भी उनका नाम भीड़ में लिया जाता है उनको अच्छा लगता है। आप किसी भी पर्सन से मिलने जाते हो, आप मीटिंग करते हो, तो उसका नाम हमेशा याद रखो, उसे अच्छा लगेगा कि आप उनका नाम याद रखते हो और उसको इम्पोर्टेंस फील होगा।
फोर्थ प्रिंसिपल ये कहता है be a good listener, encourage others to talk about themselves. मतलब ये दुनिया में हर कोई इंसान चाहता है कि मेरी कोई सुने, लेकिन हर कोई उसे सुना कर चले जाता है, हर कोई कुछ ना कुछ बोल कर चले जाता है, उस बंदे की कोई सुनता नहीं। आप भी चाहोगे कि आपके कोई सुनने वाला हो, लेकिन जब आप चाहते हो कि आपको कोई पसंद करे तो एक गुड लिसनर बन जाओ। अगर सामने वाला कुछ कह रहा है, कुछ अपने बारे में बता रहा है, तो ध्यान से सुनो और उसको एनकरेज करो उसके बारे में और बताने में। जितना आप उसके बारे में सुनोगे वो उतना ही अपने बारे में आपको बताने लग जाएगा। फिफ्थ प्रिंसिपल ये कहता है कि make the other person feel important and do it sincerely. जब भी आप किसी पर्सन से मिलते हो उसे इम्पोर्टेंट फील करवाओ, उसके नाम को याद रखो, उसके बर्थडे डेट को याद रखो। जब भी उसका बर्थडे आने वाला हो उसे दो तीन दिन पहले उसे बताओ कि भाई बर्थडे आ रहा है तेरा, बर्थडे आ रहा है तेरा, और उसे एक स्पेशल गिफ्ट दो, सरप्राइज़ दो। उसे ऐसा लगना चाहिए कि वो आपके लिए इम्पोर्टेंट है। और जब भी सामने वाला पर्सन अगर कोई बात कहता है और वो सही होती है तो उसकी बात को अपन रखो, उसके पॉइंट ऑफ व्यू से देखो, तो उसे ऐसा लगे कि वो आपके लिए इम्पोर्टेंट है। सो दोस्तों, ये थी कुछ ऐसे प्रिंसिपल जिसे आप अपनाते हो अपनी लाइफ में तो आपको कोई भी पसंद करेगा। एंड इसके आगे का प्रिंसिपल आपको नेक्स्ट पार्ट में मिल जाएगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक शेयर एंड कमेंट करना बिल्कुल मत भूलना। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। तब तक के लिए thank you so much and keep connected with Gyani Baba 49।